Hello everyone, आज हम जो केस डिस्कस करने वाले हैं इसका नाम है Anand Niwas private limited versus Anandji Kalyanji Pedhi. ये 1964 का केस है और इस केस को डिस्कस करने से पहले हमें contractual tenancy and statutory tenancy को थोड़ा समझना ज़रूरी है। Contractual टेनेंसी जो एग्रीमेंट और कॉन्ट्रैक्ट के थ्रू रिलेशनशिप में आते हैं जब टेनेंट और लैंडलॉर्ड, तो इससे जो रिलेशनशिप, इससे जो टेनेंसी क्रिएट होती है वो contractual होती है और एक ही स्पेसिफिक टाइम पे होती है, टाइम के लिए होती है और इसे जो है वो बाय नोटिस टर्मिनेट किया जा सकता है। वहीं पर जो स्टेचुरी टेनेंसी होती है तो ये कब होती है, जब contractual टेनेंसी का टाइम पीरियड एक्सपायर हो जाता है और उसके बाद भी यहाँ पे जो Premises में जब टेनेंट रहता है उसके बाद जो भी रेंट वो देता है और उसको वो लैंडलॉर्ड एक्सेप्ट करता है, ये होती है एक स्टेचुरी टेनेंसी। इसमें कुछ चेंजेस भी आए, तो इसमें किस तरह के चेंजेस आए, 1976 में कुछ चेंजेस आए और इसमें ये कहा गया कि जब स्टेचुरी टेनेंट जो है वो अगर डेड हो जाता है, वो मर जाता है, तो उसके पीछे उसके विडो या उसके सन या उसके पेरेंट्स या विडो ऑफ उसके आ, मतलब उसके डिसीज्ड सन की विडो जो है, ये सब उसके जो सर्वाइवर्स होते हैं ये बचेंगे, ये उसको कंटिन्यू रखेंगे, उन्हें पोजीशन का राइट मिलेगा। इसके साथ यहाँ पे जो ये स्टेचुरी टेनेंट का कॉन्सेप्ट है ये इंग्लिश लॉ से आया है। ड्यूरिंग नाइनटीन ट्वेंटी नाइनटीन ट्वेंटी के एक्ट में स्टेचुरी टेनेंट जो है उसको कुछ राइट्स दिए गए थे पोजीशन में रहने के, तो ये पूरी तरह से पर्सनल राइट थे, ये असाइनेबल या हेरिटेबल नहीं थे। तो 1920 के एक्ट में अगर कोई पर्सन स्टेचुरी टेनेंट है और उसकी डेथ हो जाती है, डेथ हो जाती है, तो वो राइट और किसी को ट्रांसफ़र नहीं होगा। और इसके साथ ही यहाँ पे जो है आ, ये जो कॉन्सेप्ट इंडिया में जब डेवलप हुआ तो इंडिया में जिस केस के थ्रू डेवलप हुआ वो Anand Niwas private limited versus Anand ji Kalyani case से हुआ था। तो ये ऐसा पहला केस है जिसमें इंग्लिश लॉ को भी कंसिडर किया गया। इंग्लिश लॉ के इस प्रिंसिपल को, स्टेचुरी टेनेंट प्रिंसिपल को इंडिया में अप्लाई किया गया और इसको कंसिडर किया गया। तो इस केस में अगर मैं इस केस के बहुत ही ब्रीफ फैक्ट ये है कि यहाँ पे जो ट्रस्टी होती है, ट्रस्टी कंपनी, वो एक डिक्री का एग्जीक्यूशन प्राप्त करती है जिसमें वो एक जगह का एक एक प्लेस का यहाँ पे जो है वो फर्स्ट फ्लोर का पोजीशन प्राप्त कर लेती है, बट यहाँ पे वो उसको बाकी जो rest of the building, rest of जो पार्ट होता है उसको पोजीशन नहीं ले पाती, क्योंकि यहाँ पे जो Anand Niwas private limited company होती है वो इसको जो है वो रोकती है। वो किस तरह से उसे प्रिवे-, उसे प्रिवेंट करती है, वो ये कहती है कि आप जो हैं, यानी कि ये जो ट्रस्टी है, ये वाली ट्रस्टी, ये मानिक लाल की सब लेसी है, यानी कि मानिक लाल जो है इनका, इनकी या तो जो टेनेंसी है वो ख़त्म हो गई है या नहीं भी हुई है, लेकिन ये जो ट्रस्टी है ये इनकी सब लेसी है और ये फ्रेश ओरिजिनल नहीं है। तो इस केस में जो इशू यही होता है कि क्या जिसकी टेनेंसी ख़त्म हो चुकी है, जिसकी टेनेंसी ख़त्म हो चुकी है, क्या वो सबलेट रख सकता है अपनी Premises पे। तो इसके बीच में ही यहाँ पे अमेंडमेंट भी हुए हैं, तो अब इसको देखना ज़रूरी है। इसमें अगर मैं कोई एक्ट की बात कर रही हूँ तो वो बॉम्बे रेंट कंट्रोल एक्ट है 1947 का। तो इस केस में क्या होता है कि जो राइट ऑफ टेनेंसी होता है वो इस ग्राउंड पे कहते हैं कि जो मानिक लाल की टेनेंसी है उसको डिटरमाइन करते हुए यहाँ पे ट्रस्टी कहती है, अपना क्लेम करती है। अब देखते हैं इस केस में क्या होता है। जो कंपनी ने यहाँ पे क्लेम सेटअप किया होता है पोजीशन का, उसका ये कहना होता है कि हर एक टेनेंट के पास, यहाँ पे मैं बात कर रही हूँ कंपनी, यहाँ पे आनंद Anand Niwas की नहीं, यहाँ पे इन दोनों का कंटेंशन होता है कि हमारे पास से राइट है कि हम by the virtue of section 14, ठीक है, सेक्शन 14 हम क्या करें, इस पर यहाँ पे सबलेट दे कर सकते हैं, इसको किसी को सब टेनेंट बना सकते हैं। तो यहाँ पे ये प्ली जो है वो दो ग्राउंड पे सपोर्ट हो जाती है कि टेनेंट के फेवर में कि एक्सप्रेसली अथोराइज किया है, यानी इसको मानिक लाल ने बिल्कुल एक्सप्रेसली इसको सबलेट किया है, तो इसके पास ये पूरी तरह से राइट है और सेक्शन 14 भी इस चीज़ की परमिशन देता है। बट यहाँ पे अगर हम देखें कि डिटर्मिनेशन के बारे में जो स्टेचुरी टेनेंसी है, इसमें जब ये अमेंडमेंट आया, अमेंडमेंट के बाद कुछ कुछ चेंजेस हुए और उसके साथ यहाँ पे 1959 में एक ऑर्डिनेंस आया जिसमें गव, जो गवर्नर ऑफ बॉम्बे ने दिया था, तो उसमें सेक्शन 15 जो है उसको अमेंड किया गया और उसका रेट्रोस्पेक्टिव इफेक्ट बनाया गया, जिसके थ्रू कोई भी जो पर्सन है वो क्या करेगा, वो कोई भी जो है उसको सबलेट नहीं कर सकता, यानी कि जिसकी टेनेंसी ख़त्म हो गई है वो सबलेट नहीं कर सकता। और उसी के बेसिस पे इस केस में जो कोर्ट ये कहते हैं कि मानिक लाल के पास, मानिक लाल स्टेचुरी टेनेंट है बट उसके पास सबलेट करने का राइट नहीं है, और जो कंपनी जिसने ये एक्वायर किया है, यानी कि जो ट्रस्टी कंपनी जिसने ये एक्वायर किया है उसके पास पूरी तरह से डिटर्मिनेशन ऑफ टेनेंट के राइट नहीं है by the virtue of section 14। तो इस केस में ये डिसाइड होता है। इस केस के पास, इस केस के बाद हमें एक केस और करना है जिसका नाम है Jagdish Chander Chatterjee वर्सेस किसान Kishan, ठीक है। तो इस केस में क्या होता है कि कोर्ट यहाँ पे जिस एक्ट को देखती है उस एक्ट का नाम होता है राजस्थान रेंट कंट्रोल एक्ट, और इस केस में यहाँ पे आन, Anand Niwas केस को सपोर्ट किया जाता है और ये बोला जाता है कि चाहे स्टेचुरी टेनेंट जो है उसकी डेथ हो जाए तो उसके हेयर उसको सक्सीड करेंगे और उसको ये एक्ट जो है वो प्रोटेक्ट करता है, और उसके साथ ही ये एक्ट पूरा हेरिटेबिलिटी उसको ट्रांसफ़र होगा डायरेक्टली फॉर द कंसिडरेशन. और ये कोर्ट ये कहता है कि अगर contractual tenancy ख़त्म हो जाती है तो स्टेचुरी टेनेंसी इंजॉय करने का राइट एक पर्सनल राइट है जो उसको पोजीशन में कंटिन्यू रहने के लिए अलाउ करता है और ये इनहेरिट भी होगा।
अब इसके साथ यहाँ पे जगदीश चंद्र केस के बाद यहाँ पे इन दोनों केसेस को कॉन्ट्रेडिक्ट किया गया है एक केस में, इन दोनों केसेस को ओवर रूल किया गया है यहाँ पे Damadi Lal versus Paras Ram case में। तो इस केस में यहाँ पे कहा गया, सबसे पहले तो जो ऑब्जर्व किया गया वो एक्ट था M P accommodation control act 1961 का। इस केस में कोर्ट का ये कहना होता है कि हम इंडिया में अगर इंग्लिश लॉ, जो इंग्लिश लॉ है किसका, statutory tenancy का, उसको यहाँ पे एप्लीकेबल करना गलत है, क्योंकि दोनों प्लेसेस में काफ़ी ज़्यादा डिफरेंसेस हैं और यहाँ पे दोनों के बीच में काफ़ी ज़्यादा डिस्टिंग्विशेस किस तरह से हैं। तो स्टेचुरी और contractual tenancy में डिफरेंस है और यहाँ पे पूरी तरह से जो इंग्लिश Rent Control Act है वो परी मटेरिया नहीं है यहाँ के प्रोविजंस के लिए। और यहाँ पे कोर्ट का ये कहना होता है कि जो टेनेंट की स्टेट है वो हेरिटेबल है और ये कोई भी ऐसा डिफरेंस जो है वो पैदा नहीं करेगी, चाहे वो जो पर्सन है, जो टेनेंट है, वो डिटर्मिनेशन के, contractual डिटर्मिनेशन के बाद में डेथ हुआ है या पहले। इस चीज़ को हम अच्छे से इस तरह से समझ सकते हैं कि जो कॉन्सेप्ट है, यहाँ पे हम दो तीन बातें देखेंगे। पहली तो ये कि जो कॉन्सेप्ट है स्टेचुरी टेनेंट का इंग्लिश लॉ में, वो इंडियन कंडीशन के लिए सूटेबल नहीं है, दोनों जगह कंडीशन में काफ़ी ज़्यादा फ़र्क है। और दूसरी चीज़ यहाँ पे ये है कि रेंट जो है वो पे किया जा रहा है सेम मैनर में। ये देखना ज़रूरी है कि जो रेंट contractual tenancy में पहले पे किया जा रहा था वो उसके ख़त्म होने के बाद भी पे किया जा रहा है या नहीं। और इसके बाद यहाँ पे कोर्ट ने ये कहा कि जो सेक्शन 14 है एमपी एकोमोडेशन कंट्रोल एक्ट का, वो रिस्ट्रिक्ट करता है टेनेंट के कुछ राइट को। लेकिन यहाँ पे अगर टेनेंट जो है वो लैंडलॉर्ड से परमिशन लेके, उसकी रिटर्न कंसेंट जो है उसको लेके अगर सब लेट करता है तो यहाँ पे वो वैलिड है और ये पूरी तरह से स्टेचुरी टेनेंट कहलाएगा। तो इस केस में ये बातें हेल्ड हुई थी। Thank you.